जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का UP Exams Wallah में एक बार फिर से स्वागत है। आप सभी को मेरा नमस्कार। क्या हाल चाल है? तो उम्मीद है, आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज का जो टॉपिक है क्विक रिवीजन या रैपिड रिवीजन में, आज के टॉपिक का नाम है कैलेंडर, यानी कि आज जो है हम कैलेंडर को कवर करेंगे बहुत ही शॉर्टेस्ट वे में और कंप्लीट रिवीजन करेंगे कैलेंडर का, जितने भी तरीके के क्वेश्चन हमारी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, और इस क्लास की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाती है, अन्य क्लासेस की पीडीएफ भी टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाती है। सबसे पहले हम बात करेंगे, हम जो करंट में कैलेंडर यूज करते हैं उसका नाम क्या है। उसका नाम है ग्रेगोरियन कैलेंडर। ये पहली बार जो है यूज में आया पंद्रह अगस्त, पंद्रह अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर चौदह सौ बयासी, पंद्रह सौ बयासी में। ठीक है, ऑल्दो ये इंफॉर्मेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि एग्जाम में नहीं आती है। बस इतना ध्यान रखिएगा कि हम जो कैलेंडर यूज करते हैं वो ग्रेगोरियन कैलेंडर होता है। अब ग्रेगोरियन कैलेंडर ने दो चीजों को बांटा। इसने कहा कि दो तरीके की चीजें होती है, एक होता है ईयर यानी कि वर्ष, एक होगा ईयर अर्थात वर्ष, और दूसरा इसने कहा सेंचुरी अर्थात शताब्दी। दूसरा इसने कहा सेंचुरी यानी कि शताब्दी। अब वर्ष क्या है, शताब्दी क्या है? जैसे यहां पर लिखा जाए 2016 या 2023, ये सब क्या है, या उन्नीस सौ सैंतालीस, ये सभी वर्ष हैं। अगर उसने बोला सेंचुरी यानी कि शताब्दी, तो जैसे 2000, 1900 या 2100, ये सभी क्या है, ये सभी आपके शताब्दी हैं। तो वर्ष और शताब्दी दो हिस्सों में ग्रेगोरियन ने कैलेंडर को बांटा, यानी कि इसका विभाजन किया। अब उनमें क्या कॉन्सेप्ट है देखिए, तो अगर मैं वर्ष की बात करूं यानी कि मैं बात करूं ईयर की, तो वर्ष जो है वो हमारे दो प्रकार के होते हैं, अर्थात ईयर जो है वो हमारा दो प्रकार के होते हैं। वर्ष जो है वो हमारे दो प्रकार के होते हैं, यानी कि ईयर जो है वो दो प्रकार के होते हैं, जिसमें एक होता है आपका सामान्य वर्ष यानी कि ऑर्डिनरी सेंचुरी, एक होता है आपका लीप वर्ष यानी कि लीप सेंचुरी। दोनों में डिफरेंस क्या है? तो दोनों में डिफरेंस ये है कि सामान्य वर्ष वो वर्ष होते हैं जो चार से भाग नहीं होते हैं, ये कभी भी आपके चार से भाग नहीं हो सकते। और अगर यहां पर मैं बात करूं कि एग्जाम्पल के तौर पर, तो जैसे 2017 क्या है, ये मेरे ये इसमें लौट ले रहा हूं थोड़ा, तो 2017 क्या है, 2017 जो है वो आपका ऑर्डिनरी हो जाएगा। 2007, 2019, 2022 ये सभी चार से भाग नहीं होंगे, तो इसीलिए ये सभी क्या हो जाएंगे, ऑर्डिनरी ईयर हो जाएंगे। जो ऑर्डिनरी ईयर यानी कि सामान्य वर्ष होते हैं उनमें क्या होता है, कुल दिनों की संख्या तीन सौ होती है। सामान्य वर्ष में कुल दिनों की संख्या कितनी होती है? तीन सौ पैंसठ होती है और इसमें एक विषम दिन होता है। इसमें विषम दिन कितने होते हैं? तो इसमें जो विषम दिन है वो आपका एक होता है, ठीक है। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पर लीप वर्ष की, यहाँ पर लीप वर्ष वो वर्ष होते हैं जो चार से भाग हो जाते हैं, जैसे 2004, 2008, 1996। यहाँ पर कुल दिनों की संख्या तीन सौ छियासठ होती है और इसमें विषम दिनों की जो संख्या है वो आपकी दो होती है। अब देखो एक और डिफरेंस है वो आप लिख लो कि यहाँ पर जो फरवरी के दिन है, यहाँ पर जो आपके फरवरी के दिन होते हैं वो 28 डेज की होती है। यहाँ पर फरवरी 28 डेज की होती है और यहाँ जो फरवरी है आपकी और यहाँ जो आपकी फरवरी है ये आपके 29 डेज की होती है। ये कितने की होती है? ये आपके 29 डेज की होती है, ठीक है। अब देखो इसके आगे बढ़ते हैं। जैसे अब बात आती है लीप ऑर्डिनरी सेंचुरी ईयर क्या होता है। अभी आपने पढ़ा ईयर, अब आप बात करोगे सेंचुरी यानी कि शताब्दी की। अब आप बात किसकी कर रहे हो? अब आप बात कर रहे हो सेंचुरी की। सेंचुरी का मतलब हो गया शताब्दी। सेंचुरी का मतलब क्या हो गया? सेंचुरी का मतलब हो गया शताब्दी की अब आप बात कर रहे हो। तो शताब्दी में क्या होता है? शताब्दी जो है ये 400 से भाग नहीं होती है। जिस तरह वर्ष के अंदर हम चार देख रहे थे, इसी तरह शताब्दी में जो है वो हम 400 से चेक करते हैं, ठीक है। जैसे आपकी 100 है, 400 से भाग नहीं होगी, या 2300 है, या 2200, 2100 है, ये कोई भी 400 से भाग नहीं होगी। और ये जब 400 से भाग नहीं होंगी इसीलिए इन्हें सामान्य शताब्दी वर्ष कहलाएंगे, ठीक है। और उसके बाद दूसरा होते हैं लीप सेंचुरी ईयर यानी कि लीप शताब्दी वर्ष। तो ये क्या होते हैं? यह वर्ष 400 से भाग हो जाते हैं, जैसे 400, 800, 1200, 1600, 2000, 2400 एंड सो ऑन। ये सभी क्या है? ये सभी जो है ये 400 से भाग हो जाते हैं, ठीक है। अब इनमें विषम दिनों की संख्या कितनी होती है? तो लीप शताब्दी में जो विषम दिन है उनकी बात करूं तो जैसे 100 वर्ष है तो 100 वर्ष में 5 विषम दिन होते हैं, 200 वर्ष में 3 विषम दिन होते हैं, 300 वर्ष में एक विषम दिन होता है और 400 वर्ष में कोई विषम दिन नहीं होता, यानी कि ये क्या हो जाएगा? ये आपका जीरो हो जाएगा। 400 वर्ष में कोई विषम दिन नहीं होता तो ये क्या हो जाएगा? ये आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी जल्दी आंसर करेंगे। ऐसे ही क्वेश्चन आपके पेपर में पूछेगा। पहले मैंने आपको इसका बेसिक समझा दिया, अब इससे क्वेश्चन, फिर दूसरा बेसिक, उसके क्वेश्चन। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक साधारण वर्ष है? साधारण वर्ष वो होता है जो चार से भाग ना हो। बयानवे चार से भाग हो जाएगा, बहत्तर चार से भाग हो जाएगा, छियानवे चार से भाग हो जाएगा, केवल 2007 ऐसा है जो चार से भाग नहीं होगा। सो 2007 यानी कि ऑप्शन डी आपका आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है, बताओ।
अगला क्वेश्चन है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक साधारण वर्ष नहीं है, यानी कि यहाँ पर देखना है कौन सा साधारण नहीं है, साधारण नहीं है अर्थात वो लीप वर्ष होना चाहिए, तो जो चार से भाग हो जाएगा। तो यहाँ पर लीप वर्ष कौन है आपका, ये है सोलह सौ चौसठ, क्योंकि दो सौ पाँच, अठहत्तर और इक्यानवे ये चार से भाग नहीं होंगे तो ये साधारण वर्ष है। क्वेश्चन में पूछा गया है जो साधारण वर्ष नहीं है, तो एग्जाम में इस बात को बहुत ध्यान से पढ़ लेना। वहां पूछा क्या गया है, साधारण वर्ष पूछा है या ये पूछा है साधारण वर्ष नहीं है, उसके अकॉर्डिंग आंसर करना है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ध्यान से। जैसे यहाँ पर बोलता है कि अब निम्नलिखित में से कौन सा एक लीप वर्ष है, तो लीप वर्ष जो चार से भाग हो जाए, दो हज़ार सात, दो हज़ार उन्नीस, उन्नीस सौ इकहत्तर चार से भाग नहीं होंगे, यानी कि दो हज़ार चार जो है वो क्या हो जाएगा, लीप वर्ष हो जाएगा। फिर अगला कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा लीप वर्ष अधि यानी कि अधिवर्ष नहीं है, अर्थात वो जो चार से भाग ना हो, है ना। बहत्तर चार से कटेगा, बहत्तर चार से कटेगा, बयानवे भी चार से कटेगा। उन्नीस सौ चौरानवे जो है वो आपका लीप वर्ष नहीं होगा क्योंकि ये चार से नहीं कटेगा, इसीलिए ये हो जाएगा सामान्य वर्ष, और यही बात आपसे पूछी गई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सेंचुरी की बात करी जाए, इनमें से कौन सी सेंचुरी लीप सेंचुरी नहीं है, तो बारह सौ, सोलह सौ, दो हज़ार ये तीनों ही चार सौ से कट जाएंगे। अठारह सौ जो है वो चार सौ से नहीं कटेगा, इसीलिए वो क्या है, वो लीप वर्ष नहीं है। अठारह सौ जो है वो चार सौ से नहीं कटेगा, इसीलिए वो लीप वर्ष आपका नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अगर अब दूसरा कॉन्सेप्ट क्या आता है, कॉन्सेप्ट है इस तरीके का, कॉन्सेप्ट है इस तरीके का कि यदि किसी सामान्य वर्ष का, कह रहा है किसी सामान्य वर्ष का प्रथम दिन और वर्ष का अंतिम दिन एक ही होता है। अब इसको कैसे समझेंगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूं कि सर एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह का दिन थर्सडे है, तो इकतीस दिसंबर, तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार पंद्रह का दिन जो होगा वो भी क्या होगा, इकतीस दिसंबर दो हज़ार पंद्रह का दिन है वो भी क्या होगा, थर्सडे होगा। मतलब कि वर्ष का प्रथम दिन और वर्ष का अंतिम दिन जो है वो हमेशा समान होता है। इनको पॉइंट्स को कॉपी में नोट डाउन कर लेना, ऐसे ही रिवीजन क्लिक करके, क्योंकि जब आप पेपर देने जाओ उससे एक दिन पहले ट्रेन में, बस में इन पन्नों को पलटना, सारी चीजें रिवाइज हो जाएंगी, है ना। कि किसी सामान्य वर्ष का प्रथम दिन और वर्ष का अंतिम दिन क्या होता है, एक ही होता है। यानी कि यदि एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह का बृहस्पतिवार है तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार पंद्रह का जो है वो भी बृहस्पतिवार होगा। दूसरा कॉन्सेप्ट है कि यदि किसी लीप वर्ष का अंतिम दिन उसी वर्ष के प्रथम दिन से एक ज्यादा होता है, जैसे दो हज़ार सोलह है, लीप वर्ष है, तो ये कह रहा है एक जनवरी दो हज़ार सोलह का दिन फ्राइडे है, और यहां अगर क्वेश्चन आ जाता कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह का दिन क्या होगा, यहां अगर क्वेश्चन आ जाता इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह का दिन क्या होगा, तो हम कहते कोई बात नहीं सर, फ्राइडे में एक काम करिए वन ऐड कर दीजिए, यानी कि सैटरडे होगा, क्योंकि लीप वर्ष में फरवरी उनतीस दिनों की होती है, इस कारण से एक दिन एक्स्ट्रा हो जाता है, है ना। तो जो सामान्य वर्ष में सेम डे था, लीप वर्ष में प्रथम दिन से एक ज्यादा होता है, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। चलिए बहुत बढ़िया, करिए। अब इस क्वेश्चन का आंसर देखिए क्या बनेगा। सो क्वेश्चन का आंसर देखिए अब क्या बनेगा इसका बताइए। यहाँ क्या रहा है, एक जनवरी 2023 का क्या दिन है, रविवार का दिन है। अगर आप देखोगे एक जनवरी 2023 जो है वो आपका सामान्य वर्ष है। सामान्य वर्ष में मैंने आपको बताया था विषम दिनों की संख्या कितनी होती है, एक होती है। तो यानी कि यहाँ पर विषम दिनों की संख्या एक है, तो आप संडे में सिर्फ एक जोड़ दोगे, यानी कि ये क्या हो जाएगा, ये आपका मंडे हो जाएगा। याद रखिएगा संडे में आप एक जोड़ दोगे तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका मंडे हो जाएगा, बात खत्म। ऐसे ही आगे बढ़ो, ये देखो अगर वो कह रहा है एक जनवरी 2024 का मंडे है तो एक जनवरी 2025 का क्या दिन होगा, तो एक जनवरी 2025 का क्या दिन होगा। अब यहां पर देखो एक जनवरी 2024 का क्या है, मंडे है। अब लेकिन एक जनवरी 2024, 2024 क्या हो गया, लीप वर्ष हो गया। लीप वर्ष में विषम दिनों की संख्या दो होती है, अभी मैंने लिखवा दिया था स्टार्टिंग में। तो सामान्य वर्ष में एक विषम दिन की संख्या, लीप वर्ष में विषम दिनों की संख्या दो होती है। तो यहाँ पर मंडे में आप दो ऐड कर दीजिए, यानी कि ट्यूसडे और वेडनेसडे हो जाएगा। यानी कि ये क्या हो जाएगा, ट्यूसडे और वेडनेसडे आपका हो जाएगा, अर्थात यहाँ पर वेडनेसडे आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर कितना आ जाएगा, वेडनेसडे आपका बन जाएगा। अगला क्वेश्चन, यदि महीना सेम रहे और वर्ष भी सेम रहे, बदले केवल तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। जैसे यहाँ पर बोला गया कि यदि 1 जनवरी 2023 का दिन रविवार है तो 26 जनवरी 2023 का क्या दिन होगा? सर सबको पता है, कैसे करोगे भाई, एक तारीख का संडे है, एक तारीख का संडे है, एक और सात आठ तारीख का संडे है, आठ और सात पंद्रह तारीख का संडे है, पंद्रह और सात बाईस तारीख का संडे है। तो यानी कि यहाँ पर जितने भी हैं ये सब आपके बाईस तक क्या हो गए, संडे हो गए। अब हमसे यहाँ से निकालना किसका है, पच्चीस का। सो तेईस का क्या हो जाएगा, मंडे, और चौबीस का क्या हो जाएगा, ट्यूसडे, चौबीस का ट्यूसडे, और पच्चीस का क्या हो जाएगा आपका, वेडनेसडे, और छब्बीस का पूछा गया है तो छब्बीस का क्या हो जाएगा आपका, थर्सडे। तो यहाँ पर इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, that is Thursday will be the right answer. अगर आप चाहते हो सर मैं इस तरीके से सॉल्व ना करूं, तब मुझे क्या करना होगा, तब जो है जो भी यहाँ पर दिन है, जैसे यहाँ पर 26 तारीख दी गई है, इसमें से एक घटा देना, यानी कि जो 25 तारीख 25 दिन आपके बचेंगे, इस 25 में से ये एक कहीं और से नहीं घटाया है, इस तारीख में से इस तारीख को सब्ट्रैक्ट किया है। वहां पर अगर 5 तारीख दी गई होती एक की जगह पर, तो मैं 26 में से 5 घटाता। वहां पर अगर 19 तारीख दी गई होती तो 26 में से 19 घटाता, ठीक है, या 26 की जगह 31 देता तो 31 में से एक घटाता। तो 26 में से एक गया, 25 बचे, 25 को अगर हमने 7 से डिवाइड किया, 7 या 21, 7 या 21, यानी कि यहाँ पर क्या बच गया, 4 बच गया। और थर्सडे में 4 अगर आप, संडे में 4 अगर आप ऐड करते हो तो आपका जो करेक्ट आंसर है वो थर्सडे ही होता है, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखो, इसी तरीके का है, सेम पैटर्न पर है।
कह रहा है यदि 5 मार्च 2023 का संडे है तो 31 मार्च 2023 का क्या दिन होगा? आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपली इस 31 में से 5 घटाना होगा, यानी कि आपका 26 बच गया। इस 26 को 7 से भाग करना होगा तो सात या इक्कीस हो जाएगा, यानी कि यहां पर शेष बचेगा 5 और यहां पर शेष बचेगा 5। जैसे ही आप ऐड करोगे ये आपका क्या हो जाएगा, तो ये जो है ये आपका फ्राइडे हो जाएगा। ठीक है, आप इस तरीके से भी कर सकते हो, आप उस वाले तरीके से भी कर सकते हो कि 5 का संडे है, पाँच सात बारह का संडे होगा, बारह सात उन्नीस का संडे होगा, उन्नीस सात छब्बीस का संडे होगा। तो जब छब्बीस का संडे है तो 26 में 5 दिन आगे जाना है, तो 26 और 5 31 होता है, तो 31 का क्या हो जाएगा, फ्राइडे हो जाएगा। सो आप चाहो तो इस तरीके से करो, चाहो इस तरीके से करो, वो आपकी स्व इच्छा है। अगला क्वेश्चन देखिए, अब यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर वर्ष तो सेम है लेकिन तारीख और महीने बदल गए। अब जब तारीख और महीने बदलते हैं तो कैसे करते हैं, आपने चैप्टर पढ़ा होगा बहुत ही ध्यान से, है ना, तो मैं अभी उसको शॉर्ट में रिवाइज करा रहा हूँ। चैप्टर मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, प्लेलिस्ट में आपको सारे चैप्टर मिल जाएंगे। ये तो quick revision, rapid revision session चल रहे हैं, है ना, जिसमें कि आप बोला गया है 8 जनवरी 2023 का संडे है, तो आप क्या कहोगे, आप यही तो कहोगे कि 8 जनवरी 2023 का संडे है। अब अप्रैल 28 अप्रैल का पूछा है। ऐसे प्रश्नों में आपको क्या करना होता है याद रखना हमेशा, यहाँ पर आपको जितने भी महीने दिए गए हैं उतने पूरे लिख लीजिए। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल। अप्रैल तक की बात कर रहा है जनवरी से, तो यहाँ पर जनवरी से अप्रैल तक की बात जो है वो आप ऐसे लिख लीजिए। उसके बाद क्या था, जनवरी में कुल दिनों की संख्या होती है इकतीस, इकतीस में से आठ गए तो आपके बचे कितने, तेईस। सर ये क्या किया, हमेशा याद रखिएगा जब भी आप इस तरीके के क्वेश्चन करते हैं तो वहां पर हमें कुल दिन चाहिए होते हैं बचे हुए। अब जैसे आठ तारीख का दिन दिया गया है तो जो पूरा महीना है उसमें कितने दिन बचे, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस और इकतीस। तो ऐसे करके दिन आप गिनोगे। उससे बेहतर क्या है, जो इकतीस तारीख, जैसे महीना जनवरी है तो जनवरी का महीना इकतीस दिनों का होता है, यहाँ पर अगर मई वो जून लिखा होता तो तीस से माइनस करते, ठीक है। तो आपने क्या किया, इकतीस में से आठ को माइनस किया, मतलब बचे हुए दिन आ गए तेईस, ठीक है। अब फरवरी 2023 की बात कर रहे हैं तो फरवरी 28 दिनों की होगी, मार्च में 31 होते हैं, फिक्स होते हैं, और अप्रैल, अब यहाँ पर कौन सी तारीख लेनी है, जो तारीख आपको दी गई है, इसको माइनस मत करने लगना किसी चीज से। तो यहाँ पर 28 तारीख दी गई है तो 28 आपने यहाँ पर ले लिया। अब टोटल करो, तीन और आठ कितना, ग्यारह, एक बारह, बारह आठ बीस, बीस का जीरो कैरी दो, दो दो चार, दो छः, छः दो आठ और तीन ग्यारह, कितना हो गया, एक सौ दस हो गया। अब 110 को आप क्या करोगे, भाग करोगे सात से, मतलब सात ही गम सात हो गया, चार बचा जीरो उतारा, सात पंजे पैंतीस हो गया, यानी कि यहाँ पर जो शेष बच गया वो आपका पांच बच गया, यानी कि यहाँ पर जो आपका शेष बच गया वो आपका पांच बच गया। तो यहाँ पर पांच ऐड कर दो, कितना हो जाएगा, फ्राइडे हो जाएगा। यहाँ पर पांच ऐड कर दो, कितना हो जाएगा, फ्राइडे हो जाएगा। इसको एक बार रीचेक जरूर कर लें, है ना। क्वेश्चन में क्या रहा है, आठ जनवरी 2023 और 28 अप्रैल 2023 का पूछा गया है। तो सबसे पहले जनवरी के दिन 31 में आठ गए तो तेईस दिन बचे, फरवरी के अट्ठाईस दिन और मार्च के इकतीस, अप्रैल के अट्ठाईस, तीन और आठ ग्यारह, एक बारह, बारह आठ बीस का जीरो कैरी दो, दो दो चार, दो छः, छः तीन नौ, दो ग्यारह, यानी कि आपका सात से काटा, सात एकम सात, चार बचा, जीरो उतारा, सात पंजे पैंतीस, पंद्रह, यानी कि पाँच बच गया। बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर आएगा वो कितना आएगा, फ्राइडे आएगा। हजार क्या रहा है, चौबीस दिसंबर दो हजार अट्ठारह का क्या है, मंडे है। चौबीस दिसंबर दो हज़ार अट्ठारह का मंडे है, तो बाईस जुलाई दो हज़ार अट्ठारह का क्या होगा। अब यहाँ पर पीछे की तरफ आना है, जब भी पीछे की तरफ क्वेश्चन दे तो इसको रिवर्स ऑर्डर में लिख देना, तो इसको रिवर्स ऑर्डर में लिख देना, मतलब कि 22 जुलाई 2018 का दिन जो है वो एक्स है, 22 जुलाई 2018 का दिन जो है वो एक्स है, और आपके 24 दिसंबर 24 दिसंबर 2018 का दिन जो है वो आपका मंडे है, है ना, ये जो है वो आपका मंडे है। अब आपको कुछ नहीं करना, आपको जैसे आपने पीछे तक क्वेश्चन में करा है हमेशा वैसे ही यहाँ पर करना है, ठीक है, वैसे ही चीज यहाँ पर अपनानी भी है। क्या कि भैया जुलाई, जुलाई के बाद अगस्त, अगस्त के बाद सितंबर, सितंबर के बाद अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। अब देखो यहाँ पर क्या होगा, जुलाई के कितनी तारीख है, जुलाई की तारीख दी गई है 22, बस उसी को 31 में से घटा दो, कितना हो गया 8 और 1 9, तो जुलाई के दिन हो गए 9, अगस्त के हो गए आपके 31, सितंबर के हो गए आपके 30, अक्टूबर के हो गए 31, नवंबर के हो गए 30, और दिसंबर की जो तारीख दी गई है, कितनी तारीख दी गई है, 24 तारीख दी गई है, तो यहाँ पर दिसंबर की जो तारीख है वो 24, तो 9 और 1 10, 10 1 11, 11 11 4 15, 15 का 5 कैरी 1, 3 और 1 4, 4 3 7, 3 10, 10 3 13, 13 और 2 15, कितना हुआ 155 हुआ। अब 155 को भाग कर दो किससे, 7 से, तो ये कितना हो गया, सात दूनी चौदह हो गया, यहाँ पर एक बचा शेष 5 उतारा, फिर अगेन सात दूनी चौदह हो गया और एक क्या बच गया आपका, फिर से शेष बच गया। तो अर्थात यहाँ पर मंडे में जैसे ही आपने एक जोड़ा तो आपका आंसर कितना आएगा, ट्यूसडे। लेकिन अगर आपने जोड़ दिया तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, गलत। क्यों गलत होगा, क्योंकि देखो हम क्या कर रहे थे, जब हम आगे की तरफ बढ़ रहे थे तो प्लस करते थे ना, अब हम पीछे की तरफ जा रहे हैं तो हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे, यानी कि यहाँ पर एक क्या होगा, माइनस होगा। सो जो मंडे में एक आप माइनस करोगे तो यहाँ जो x की वैल्यू आएगी वो संडे आएगी, यहाँ जो x की वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, वो आपकी संडे आएगी, ठीक है। इसके बाद कोड पे आधारित जो प्रश्न आते हैं उनको कैसे रिवाइज करें जल्दी से, तो कोड हमें याद होने चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है ये कि जीरो तैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस जीरो पैंतीस क्या है, जीरो तैंतीस छः सौ चौदह छः सौ पच्चीस जीरो पैंतीस, कोड जो है वो हमें याद होने चाहिए, ठीक है। कोड के बाद यहाँ पर जो शताब्दियां दी गई हैं वो भी हमें याद होनी चाहिए। ये छठी शताब्दी है, छः चार दो शून्य, तो छः चार दो शून्य जो है वो आपके क्या हो जाएंगे, कोड हो जाएंगे। सिक्स फोर टू जीरो ये हो जाएगा आपका शताब्दी का कोड, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका शताब्दी का कोड, और ये हो जाएंगे विषम दिनों की संख्याएं। अब जैसे हमें कोई क्वेश्चन करना होता है, जैसे क्वेश्चन में आएगा 24 दिसंबर 2018 का दिन क्या है, तो सबसे पहले तो हमारे दिमाग में आना चाहिए क्या कि जीरो तैंतीस, छः सौ चौदह, छः सौ पच्चीस, जीरो पैंतीस, ये हमारे कोड होते हैं, है ना। वैसे मैंने सारी चीज़ें यहाँ दिखाई हैं ताकि आप लोग रिवीजन ध्यान से कर सको। अब इसमें होता क्या है, क्वेश्चन में हम कैसे करते हैं, सबसे पहले हमें ये तारीख चाहिए होती है। सबसे पहले हमें क्या चाहिए होती है, ये तारीख चाहिए होती है, 24 तारीख हमने ले ली। फिर उसके बाद इस महीने का कोड चाहिए। अब देखो सामान्य वर्ष के लिए कोड अलग होता है, लीप वर्ष के लिए अलग होता है, लेकिन वो बदलता है केवल जनवरी और फरवरी का, बाकी सबका सेम है। जनवरी का जीरो हो जाता है सामान्य वर्ष में और लीप वर्ष में छह हो जाता है, फरवरी का तीन हो जाता है सामान्य वर्ष में और लीप वर्ष में दो हो जाता है। बाकी दिसंबर तक और सब सेम है, जैसे दिसंबर का तो पांच ही है, चाहे इधर से लो चाहे उधर से लो। तो दिसंबर का क्या हो गया, पांच हो गया कोड। ये वाला कोड किसका आ गया, ये वाला कोड आ गया आपके दिसंबर का। फिर हमको चाहिए लास्ट टू डिजिट, फिर हमको चाहिए लास्ट की दो डिजिट। अब हमको चाहिए इसी लास्ट की दो डिजिट में से लीप ईयर, यानी कि 18 को अगर हम चार से भाग करेंगे तो चार चौक सोलह, चार चौक सोलह यानी कि दो शेष। तो हमें चाहिए ये वाला चार आपका लीप ईयर वाला। उसके बाद जो ये 2018 है इसका मुझे चाहिए यहाँ पर शताब्दी कोड, इसका मुझे यहाँ पर क्या चाहिए, शताब्दी कोड चाहिए। तो अब आप देखो शताब्दी कोड यहाँ दिया गया है, है ना। जब बात करी जा रही है 2018 की, तो 2018 जो है वो 2000 से लेकर 2099 के बीच में रहेगा, यानी कि 2018 के लिए जो शताब्दी कोड हम यूज करेंगे वो 6 यूज करेंगे। तो 2000 इसके लिए 16 के लिए जो शताब्दी कोड यूज होगा 18 के लिए वो आपका 6 होगा। तो पाँच चार नौ, नौ और चार तेरह, तेरह और छः उन्नीस, उन्नीस और दस उनतीस माइनस दो सत्ताईस, सत्ताईस का सात कैरी दो, ठीक है। आठ और छः चार, चार और छः दस, दस आठ अट्ठारह, पाँच तेईस और चार सत्ताईस का सात कैरी दो, दो और दो चार, चार और एक पाँच, पाँच कितना हो गया ये। अब आप इसे भाग करोगे सात से तो ये क्या हो जाएगा, सात अट्ठे छप्पन, सात अट्ठे छप्पन हो जाएगा और एक बच गया आपका शेष, एक क्या बच गया आपका शेष बच गया। और जो शेष बचता है उस पर दिन क्या आ रहा है, तो एक जब शेष बचा है तो एक पर दिन है सोमवार का। अर्थात यहां पर बात क्या हो गई कि 24 दिसंबर 2018 का दिन क्या आ गया, तो 24 दिसंबर 2018 का दिन आ गया Monday, and that will be the right answer, that will be the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर बनाइए। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पर बनाइए। कह रहा है 1 जनवरी 1900 का कोड क्या होगा। अब देखो सिंपल है, कोई ज्यादा टफ टास्क है नहीं, बस चीजों को रिवाइज करते हुए चलना होता है। अगर यहां पर मैं बात करूं कि एक तारीख है तो जनवरी की तारीख कितनी है, एक तारीख। अब जनवरी का कोड कितना होगा वो डिपेंड करेगा कि लीप है या सामान्य है। अब 1900 अगर आप देखोगे तो ये क्या है, 1900 जो है वो आपका सामान्य शताब्दी वर्ष है। 1900 जो है वो आपका क्या है, सामान्य शताब्दी वर्ष है, ठीक है, सामान्य शताब्दी वर्ष है आपका 1900।
अब जनवरी का कोड कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। ये वाला कोड किसका हो गया? ये हो गया कोड जीरो का। इसके लास्ट के दो डिजिट कितनी हो गई? ये भी जीरो हो गई। यहां से लीप ईयर कितने हो गए? वो भी जीरो हो गए। और 1900 का शताब्दी कोड कितना है? 1900 का शताब्दी कोड जो है वो कितना है? तो 1900 का शताब्दी कोड भी जो है अगर आप देखोगे 1900 से 1999 के बीच में जीरो ही है, तो ये भी जीरो हो गया। यानी कि सब कुछ टोटल करने के बाद हमारे पास बचा एक, और एक क्या होता है? शुभ दिन, यानी कि मंडे। एक का शुभ दिन क्या है? मंडे है, अर्थात इस तिथि पर सोमवार जो है वो प्राप्त होगा। तो 1 जनवरी 1900 को क्या मिलेगा? 1 जनवरी 1900 को मिलेगा मंडे। 1 जनवरी 1900 को क्या मिलेगा? मंडे। नहीं समझ आया तो फिर से देख लेना। एक तारीख आ गई, सामान्य वर्ष में जनवरी का कोड जीरो और यहाँ से दो जीरो, फिर दो जीरो, फिर दो जीरो, फिर दो जीरो, सब कुछ दो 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 करने के बाद 1 जनवरी 1900 का जो आंसर आया वो आया आपका मंडे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है बनाओ। इसका आंसर आप स्वयं से करो जल्दी से। इसका आंसर जो है वो आप स्वयं से करो, जल्दी से बताओ क्या होगा। इसका आंसर आप जल्दी से स्वयं से बताओ क्या होगा। अब यहां पर मैंने 2000 लिख दिया है, बस यहां पर मैंने 2000 लिख दिया, बाकी सब सेम है भाई। एक तारीख बिल्कुल आ गई। अब ये जनवरी का कोड बदल जाएगा, क्यों? क्योंकि 2000 की आप बात करोगे तो 2000 क्या है? लीप शताब्दी वर्ष है। 2000 क्या है? लीप शताब्दी वर्ष है। जब आप जो है सामान्य में जा रहे थे तो जनवरी का कोड जीरो ले रहे थे, लेकिन जैसे ही ये लीप शताब्दी वर्ष हुआ तो जनवरी का कोड जो है वो जीरो सिक्स हो गया। ठीक है, जैसे ये लीप शताब्दी वर्ष हुआ तो जनवरी का कोड जो है वो जीरो सिक्स हो गया, यानी कि ये जीरो सिक्स है शताब्दी कोड का। लास्ट की दो डिजिट आपकी डबल जीरो, इनमें से सेंचुरी वो आपके लीप ईयर डबल जीरो, और इसका जो शताब्दी कोड है वो कितना होगा? इसका जो शताब्दी कोड है वो कितना होगा? तो इसका शताब्दी कोड हो जाएगा जीरो सिक्स, टोटल किया छह छह बारह और एक तेरह, तेरह को आपने भाग किया सात से, तो सात गम सात, यानी कि शेष बच गया छह, और छह शेष बचता है तो दिन होता है आपका सैटरडे, छह शेष बचता है तो दिन होता है आपका सैटरडे, यानी कि एक जनवरी 2000 का दिन क्या निकला? एक जनवरी 2000 का दिन जो है वो आपका सैटरडे निकला। एक और क्वेश्चन है इसमें का, इसका आंसर दो, कह रहा है 16 मार्च 1943। यहां पर क्या बोला गया है? 16 मार्च 1943 का क्या दिन होगा? या 43 45 कुछ भी आ जाए, सेम कॉन्सेप्ट है, कुछ भी अलग नहीं है, है ना। सबसे पहले आप 16 तारीख लिख ली, मार्च का कोड कितना होगा? जीरो थ्री, लास्ट की दो डिजिट कितनी है? 43, इसमें लीप ईयर कितने हो गए? ग्यारह दस चौक चालीस, यानी कि 10 लीप ईयर हो गए, है ना। उसके बाद शताब्दी कोड, तो 1900 का शताब्दी कोड होगा जीरो जीरो, ठीक है। अब आपने ऐड कर लिया छह तीन नौ तीन बारह, बारह का दो कैरी एक, एक और एक दो, दो और चार छह, छह और एक सात, कितना हो गया? बहत्तर। बहत्तर को आपने डिवाइड किया सात से, टोटल एक बार फिर कर लेना, छः तीन नौ तीन बारह का दो कैरी एक, एक और एक दो, दो और चार, छः और एक सात बहत्तर, तो सात ढाई सत्तर, यानी कि यहाँ पर शेष बच गया आपका दो। अब जो दो शेष बचा उस पर दिन होता है Tuesday. So that guys answer क्या हो गया, ट्यूसडे हो गया। तो इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन आए आप एकदम से कर दोगे, ठीक है। इसके अलावा अगर क्वेश्चन ऐसा भी आ जाता है जो यहाँ नहीं है, मैं आपको लिख के बता देता हूँ कि जैसे बोल दे कि आज जो है वो मंडे है, आज क्या है मंडे है, आज यानी कि बोल दे कि सोमवार है, तो आज से एक सौ एक सौ इक्कीस दिन बाद कौन सा दिन होगा, एक सौ इक्कीस दिन बाद कौन सा दिन होगा, तो इसमें के दिन बाद के दिन बाद कुछ भी आ जाए, आपको बस एक ही कॉन्सेप्ट याद रखना है, आपके दिमाग में बस एक ही फितूर चलना चाहिए कि इस क्वेश्चन को तो सर बहुत इजी कॉन्सेप्ट से कर सकते हैं। कैसे कॉन्सेप्ट से कि 121 को कि 121 को 7 से भाग कर दो, सात ही गम सात हो गया आपका, पांच बचा एक उतारा, सात सत्ते उनचास, यानी कि आपका दो शेष बचा। और जब उसने 121 दिन बाद पूछा है, आज मंडे है तो मंडे में दो जोड़ दो, तो 121 दिन बाद जो है वो आपका वेडनेसडे होगा। ये इस क्वेश्चन को इस तरीके से ही करना है, यहाँ पर कभी भी ये क्वेश्चन आ जाए कुछ भी आपसे जो है वो कंडीशन रख दे, ठीक है। फिर अगेन इस तरीके के क्वेश्चन भी यूपी कांस्टेबल में खास करके पूछे जाते हैं, 2019 में भी पूछे गए थे। कहता है कि यदि गत परसों का दिन रविवार था, ऐसे क्वेश्चनों को हमेशा आप आज पर ले आओ ताकि आपका क्वेश्चन हमेशा सही हो जाए। आज ये बीता हुआ कल और ये बीता हुआ परसों, ये बीता हुआ कल और ये बीता हुआ परसों, ठीक है। कह रहा है यदि गत परसों का दिन रविवार था, यानी कि इस दिन के बारे में बात कर रहा है, तो ये दिन जो था वो आपका संडे था, ये दिन जो था वो आपका मंडे था, ठीक है, और ये दिन जो था वो आपका ट्यूसडे था, और ये दिन जो था वो आपका ट्यूसडे था, सही है। अब यहाँ पर आ जाओ, आगामी परसों कौन सा दिन होगा, यानी कि आने वाला कल और उसके बाद अगला जो है वो परसों, उसके बाद का जो है वो परसों, ठीक है। अब यहाँ देखो, यहाँ क्या बनेगा, यहाँ पर ट्यूसडे हो गया तो ये जो है वो आपका वेडनेसडे हो गया, ठीक है, और ये जो है ये आपका क्या हो गया, थर्सडे हो गया। आगामी परसों का पूछा गया है तो थर्सडे जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। हमेशा इसको ऐसे ही तरीके से करना है, आज का दिन निकाल लो और उससे आप कुछ भी कर लो, आज के दिन से आप कुछ भी कर लो, आपके ऊपर बिल्कुल फ्री हैंड होता है, ठीक है। अगला देखो नेक्स्ट है, कह रहा है यदि आज के तीन दिन बाद मंगलवार होगा, तो यानी कि आज जो है ये रहा तीन दिन बाद, तो एक दिन, दो दिन, तीन दिन, तो तीन दिन बाद मंगलवार होगा, इसका मतलब ये नहीं है चौथा दिन, तीन दिन बाद मंगलवार होगा मतलब ये वाला चीज गिनी जाती है। तो कल से चार दिन पहले, तो यानी कि एक दो तीन चार, चार दिन पहले कौन सा दिन रहा होगा, ये मंगल था तो ये सोमवार रहा होगा, ये सोमवार था तो ये इतवार रहा होगा, ये शनिवार रहा होगा, ये शुक्रवार रहा होगा, ये बृहस्पतिवार रहा होगा, और ये बुधवार रहा होगा, और ये मंगलवार रहा होगा। तो यहाँ पर कितना हुआ, मंगल, अर्थात ऑप्शन सी इसका आंसर है। हमेशा इस तरीके के क्वेश्चन को आज पे कन्वर्ट कर लो, आराम से बन जाते हैं, कोई समस्या नहीं आती है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया।
उसके बाद अगर मैं बात करूं ये वाली, क्या यहां पर ये बोलता है कि 2000 क्वेश्चन कैसा आता है, क्वेश्चन आता है सर कि 2009 का कैलेंडर कब, किस वर्ष के समान होगा, मतलब कैलेंडर कब रिपीट होता है। तो कैलेंडर रिपीट की कंडीशन क्या है देख लीजिए। कहता है कि सामान्य वर्ष में 11 जोड़ने पर सामान्य वर्ष आना चाहिए, यदि ऐसा नहीं होता है तो 6 जोड़ा जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं जोड़ दूं क्या 2015 में, 2015 में अगर मैं 11 जोड़ूंगा तो कितना आएगा 2026। अब देखो ये भी सामान्य है और ये भी सामान्य है, यानी कि बात ठीक हो गई। या मैं 2019 में 11 जोड़ूंगा तो कितना आ गया 2030 आ गया, ये भी सामान्य है, ये भी सामान्य है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर 2029 में 11 जोड़ता हूँ तो ये जो बनेगा 2040 बनेगा। अब ये तो सामान्य है लेकिन ये लीप हो गया, तो यानी कि ये आपका तरीका गलत है। तब आप इसमें क्या करते हो, तब आप इसमें प्लस सिक्स ऐड करते हो 11 की जगह, यानी कि 2035 में इसका कैलेंडर रिपीट होगा। सेम चीज क्वेश्चन में कहेगा, कह रहा है 2009 का कैलेंडर कब रिपीट होगा। सर क्वेश्चन में भी यही कह रहा है 2009 का कैलेंडर कब रिपीट होगा। तो 2009 में अगर मैंने 11 जोड़े तो मुझे मिलेगा 2020, जो कि लीप वर्ष है, तो यहाँ रिपीट नहीं हो सकता, यानी कि मैं इसमें 6 जोड़ूंगा तो 2015 में जो है मेरा कैलेंडर रिपीट होगा 2009 का, ठीक है। फिर उसके बाद देखो कह रहा है कि दो उन्नीस सौ चौरानवे का क्या कैलेंडर कब रिपीट होगा, तो उन्नीस सौ चौरानवे की बात की गई है, तो उन्नीस सौ चौरानवे में 11 आप ऐड कर दो, यानी कि 11 आपने जैसे ही ऐड किया हो गया 2005। तो ये तो कहानी थी किसकी, सामान्य वर्ष की। अब आती है बात लीप वर्ष में। लीप वर्ष में क्या होता है, लीप वर्ष पढ़ लीजिए कि लीप वर्ष में क्या होता है कि यदि लीप वर्ष में 28 जोड़ने पर लीप वर्ष आता है तो तो सब सही है, है ना। यहाँ पर बोला गया है लीप वर्ष में 28 जोड़ा जाना चाहिए, यदि 28 जोड़ने पर लीप वर्ष नहीं आता है तो 40 जोड़ा जाता है। जैसे यहाँ पर कह रहा है 2020, सर 28 जोड़ दो, कितना हो गया 2048, बात खत्म। लीप वर्ष है तो लीप ही आएगा 28 जोड़ने पर, यानी कि इसका ऑप्शन ए बनेगा। लेकिन यहां पर क्या हुआ, यहां जो है वर्ष 1872 का कैलेंडर किस वर्ष के समान होगा। जब यहां पर 1872 की बात करें और आपने यहां पर जोड़ दिया 28, तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका 1900 हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा 1900। और 1900 क्या है, 1900 याद करो अभी लिखवाई थी, 1900 जो है वो सामान्य शताब्दी वर्ष है। 1900 क्या है, सामान्य शताब्दी वर्ष है। तो 1900 सामान्य शताब्दी वर्ष है, यानी कि 1900 तुम्हारा सही आंसर नहीं होगा। That means यहां पर आपको 40 जोड़ना पड़ेगा, अर्थात 1912 जो है वो आपका राइट आंसर बनेगा। 1912 जो है वो आपका राइट आंसर बनेगा, ठीक है। चलिए बहुत बहुत thank you आप सभी का। सो कैलेंडर का जो रिवीजन है कंप्लीट वो हो गया है, है ना। सो इतना ही कैलेंडर जो है आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जो मैंने आपको करा दिया है, रिवीजन पूरा हो गया। बाकी डिटेल्ड क्लास के लिए जो इसकी क्लास है वो प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप उसको डिटेल वे में देखना चाहते हो तो देख सकते हो। उस क्लास की प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, वहां से भी आप उस क्लास को देख सकते हो, ठीक है। चलिए तो आज का सेशन यहीं तक, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और इन सेशंस को जबरदस्त तरीके से लीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, reasoning by pulkit sir. तब तक के लिए take care, have a good day, जय हिंद, जय भारत।